हेलो स्टूडेंट हावर यू आल टूडे वो डिसकस गैस लास तो बच्चे गैस लास क्या होता है तो पहले हम इसकी डैफिनिशन देख लेते हैं यानि बचचे कोई भी ऐसी फीजिकल क्वड़िटी जो हमें घैस के बारे में बताती हूं उन दो फीजिकल क्वड़िटी का रिलेशन और उसमें जो बचचे जो गैस की पीसरी क्वड़िटी होगी अगर हम उसे कांस्टन मान लें तो कहता है the relationship between any two physical quantities used to specify the state of gas जिसका यूज करके हम क्या करने वाले हैं gas की states को verify करने वाले हैं या specify उसको बचे बताना चाहते हैं उसकी configuration के बारे में different properties के बारे में but one thing is mind बचे आप में रखना है कि हमने जो third physical quantity है अगर हम उसको constant मान लेते हैं तो बचे इसको हम क्या बोलते हैं हमारे पास के गैस लाजम बचे अगर लेट हम करें तो हम तीन quantity जएतर हम लेते हैं pressure, volume और temperature यानि इन दोनों का at a time बचे आप relation निकालो किसी भी तीसरी को constant मान लो बचे आप volume versus pressure निकाल रहे हो temperature को constant रखके जब pressure versus time निकाल रहे हो बचे volume को constant रखके तो ये जितने भी बचे हमारे पास relations बनते हैं इन relation को हम gas last कहते हैं तो बचे चलिए हम इसी के उपर हम different quantities को constant मान कर देखते हैं हमारे पास कौन कौन से last हमारे पास developed होते हैं तो चलिए बचे इस पहले last की हम बात करते हैं जिसका नाम है बचे बाइल्स law तो बचे बाइल्स law क्या होता है कहता है इस law के मताबक क्या है according to this law the volume of a fixed mass of a gas is inversely proportional to the pressure बचे ये कहता है कि हमने वालिम जो है fixed mass of a gas का उसको देखा और वो किस पर inversely depend कर रहा था बचे pressure के उपर लेकिन कब बचे देखो ये दो quantities के बीच का relation है इसमें तीसरी को हमने constant रखना और बचे तीसरी मारे पस temperature बचता है देखो कहता है volume जो है वो inversely proportional करता है pressure के उपर कब जब temperature बचे कहा रहेगा हमारे पस constant रहेगा तो बचे इस लाग को हम कहलता है boils लाग तो याद रखना है जब आप temperature constant मान लोगे किसी gas का उसको जो volume है बचे वो inversely proportional करेगा तो बचे जब कभी भी आप pressure को multiply करोगे volume से जब temperature आपने constant रखा होगा तो बचे इन दोनों की multiplication आपको एक constant number ही देगी अब बचे जिस मर्जी pressure की बात करो जितने मर्जी variation आई pressure के अंदर जितने मर्जी variation आई बचे volume के अंदर इन दोनों का product हमेशा बचे आपको एक constant देगा वो हमेशा बचे same number ही आएगा ठीक है ना तो अपने यह वाले याद रखने हैं यह pv equal to constant होता है कब जब टी constant यह नहीं temperature fixed होगा ठीक बचे इसी तरीके से जैसे मैंने भी बात किया अगर हम मान लेते हमारे पस v1 और p1 जो है volume और pressure है बचे गैस के initial time पे बचे temperature constant रहना चाहिए ठीक है मान लों 20 degree Celsius temperature की बात कर रह रह रहा है या pressure को change करने से हमारे पास volume vary कर रहा है ठीक है तो बचे अपने देखा हमने मान लिये शुरू में जब changing हमने देखियो सकत v1 और p1 थे pressure और volume हमारे पास और थोड़ टाइम के बाद बचे अपने view किया और v2 और p2 बचे हमारे पास pressure and volume आगे but temperature वही 20 degree Celsius था उस वकत बचे पी 1 को आप v1 से multiply करो और p2 को v2 से multiply करो दोनों के answer जो आपके पास आने वाले हैं वो क्याएंगे same आ जाएंगे तो बचे यही मैं आपको बदाना चाहता था कि बाइल सिला क्या कहता है कि आप जब temperature को constant रखोगे तो volume जो है वो universally proportional होता है बचे किस के उपर pressure के उपर जैसा कि बचे figure में देख रहे हो हमने graph draw किया है बचे किस किस के बीच में volume और pressure के बीच में तो बचे इसका जो graph आप देख रहे हो जैसे जैसे volume increase होगा वैसे pressure जो है बचे वो क्या करना start करेगा decrease करना start करेगा बचे यह वैसी बात हो कि आपने handle molecules को न एक 2x2 मिटर के room में म मुझे बताओ जो यहां के molecules होंगे वह कहां पर relax रहेंगे इस जगह पर या इस जगह पर तो जहां volume जएदा होगा वहां जएदा relaxation रहेंगे जहां volume थोड़ा कम होगा वहां वो tightly हो जाएगे यह प्रेशर जएदा apply करेंगे तो इसलिए हमने बात कि जैसे जैसे volume को increase करोगे तो जो गैस का pressure अब हो क्या करेगा डिक्रीज करेगा exponent form के अंदर ठीक तो बच्चे यह था हमारे पास कौन सा boils ला जिसके बाद हमने बात की अभी बच्चे हम डिसकस करेंगे next हमारे पास charles ला क्या होता है तो बच्चे जैसा कि अभी हमने बात की boils ला में हमने किसको constant रहेगा constant रहेगा ठीक है gas remains constant तो volume of a given gas is directly proportional to the temperature of the gas when pressure of a gas remains constant यह इसमें बच्चे volume जो directly depend करता है temperature पर जब पी को आप क्या response करोगे constant इसका मतलब बच्चे क्या volume यह आप temperature बढ़ा होगे तो बच्चे volume increase होगा यह volume increase करने से क्या बढ़ेगा temperature increase होगा यह वालियूम is directly proportional to temperature when pressure remains constant बच्चे आपने यह बात याद रखनी है और बच्चे volume और temperature की जो ratio रहेगी न हमेशा वो constant रहने वाली है यह बच्चे आपने बात याद रखनी है यह इन दोनों के ratio में रिशा कह रहेगी constant यह वी बन अपन टी बन आकर आप निकालोगे तो बच्चे वो बराबर आजाएगा वी टू बाई टी टू के अब किसी भी वालियूम किसी भी temperature की बच्चे बात कर सकते है गिवर गैस की add constant pressure तो हमेशा बच्चे उन दोनों के ratio आपको एक single constant ही देने वाली है तो बच्चे यह चार सला है चार सला बच्चे कहता है कि volume जो है वो temperature पर depend कर रहा है डिरेक्टली उस वोकि जब pressure constant होगा ठीक इसका बच्चे अपने graph ड्रा के इस graph को समझना है ग्राफ यह कहता है कि हमने तो volume और temperature में जब हम बच्चे ड्रा करेंगे directly proportional है तो बच्चे इसका मतले इन दोन में एक straight line आरी है जैसे कि बच्चे यह डाटी लाइन मैंने यहाँ पर बनाई है यह ग्राफ बना variation of V of a gas with its absolute temperature must be state line यहनी कि बच्चे अगर हम graph की बात करें तो graph यह बताता है कि volume और temperature के ज में ऐसा graph मज़र आता है जब हम volume और temperature के बच्चे बच्चे ग्राफ ड्रा करतें इसका meaning बच्चे है क्या मतलब हो इसका experimental graph between the values of V and TFA gas is not exactly a straight line यह बच्चे अग्चे बच्चे इसका actual में ग्राफ है इसका मतलब बच्चे यह होता है कि बच्चे यह आया कब जब temperature यहां तब पहुंच गया increase होकर ना जब temperature यहां पर पहुंचा वाल्यम यहां पर पहुंचा तब यहां से ग्राफ स्टार्ट होता है इसका मतलब बच्चे यह है कि जो गैस लाइए जो गैस हमारे पास जो गैसे होती है बच्चे चार्ट लाग को कब फालो करती है एट हाई temperature के ओपर इसका मतलब बच्चे यह है कि जब अब temperature को increase करोगे उसके बाद बच्चे वाल्यम जाकर क्या होगा increase होना start होगा at a certain point के बाद तो याद रखना जो यह हमारे पास gases चाल स्ला को बच्चे कब करती है जब at high temperature की बाद हो रही होगी तो बच्चे कल के lecture में हम आगे चलेंगे गे लुशिक्स ला की तरफ जो तीसरा ला बच्चे हमारे पास okay thank you very much have a nice day